Working Days का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Working Days का मतलब होता है कार्य दिवस या काम के दिन, यानी कि जिस दिन आप काम करते हैं या कोई भी स्कूल, कोई भी इंस्टीट्यूशन या कोई भी संस्था या कोई भी कंपनी जिस दिन खुला रहता है तो उसको Working Days कहा जाता है। आमतौर पर मंडे से लेकर फ्राइडे तक के जो दिन होते हैं वो Working Days होते हैं और सैटरडे संडे को जो है वो नॉन Working Days होते हैं क्योंकि उस दिन छुट्टी होती है। तो जो छुट्टी जिस दिन नहीं होती उन दिनों को Working Days कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहें कि अधिकांश कार्यालय सोमवार से शुक्रवार तक नियमित कार्य दिवसों के दौरान संचालित होते हैं, तो आप कह सकते हैं most offices operate during regular working days from Monday to Friday. या अगर आप ये कहना चाहें कि हम आमतौर पर कार्य दिवसों के दौरान बैठकें निर्धारित करते हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि हर कोई इसमें भाग ले सके, तो आप कह सकते हैं we usually schedule meetings during working days to ensure everyone can attend.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।